नमस्कार, आदाब, गुड इवनिंग। मेरा नाम है बिलाल और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Doubtnut पर। आ, मैं आशा और उम्मीद करता हूं कि आप सभी बच्चे अपने घरों में एकदम सुरक्षित हैं, एकदम स्वस्थ हैं और एकदम तंदुरुस्त भी हैं। और क्या कर रहे हैं आप सभी बच्चे हमारी आज की इस इंटरेस्टिंग, बहुत ही ज्यादा वैल्यूएबल और बहुत ही ज्यादा ज्ञानवर्धक क्लास का इंतजार कर रहे हैं। हम लोग किन के साथ बात कर रहे हैं? हम लोग बात कर रहे हैं अपनी क्लास नाइन्थ के प्यारे बच्चों के साथ। अरे कहां गए क्लास नाइन्थ के प्यारे बच्चे, आ जाइए। आप सभी के साथ हम लोग इस प्यारे से टॉपिक का डिस्कशन कर रहे हैं। एक बहुत ही महत्वपूर्ण अध्याय आप सभी के साथ रख रहे हैं जिसका नाम है संस्थाओं का कामकाज। और इस चैप्टर का आप, आपके साथ हम लोग लेक्चर नंबर वन करने वाले हैं। अगर आप लोग up board में पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं, चाहे Bihar बोर्ड में पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं, एमपी में हैं, राजस्थान में हैं, झारखंड में हैं या फिर छत्तीसगढ़ में हैं, किसी भी बोर्ड के स्टूडेंट हैं कक्षा नाइन्थ के, तो आप सभी के लिए ये क्लास बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आप सभी का जो राजनीतिक विज्ञान यानी कि पॉलिटिकल साइंस का टॉपिक है, उससे संबंधित टॉपिक को हम लोग आप सभी के साथ डिस्कस कर रहे हैं। तो हमारे साथ अलग अलग बोर्ड से अलग अलग बच्चे उपस्थित हैं। आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। दिव्या जी आ गई हैं, प्रियांशी आ गई हैं। आ, सर हमने आपको रियली बहुत मिस किया, हम तो लगा था कि आप हमें छोड़ ही चुके हैं। ऐसा नहीं है दिव्या जी, आप कैसे कह सकती हैं। Good evening everybody, good evening Lucky, Nikita, Sakshi, Krishna, आ, उसी के साथ नियति गुप्ता, आ, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारी आज की इस क्लास में। और अपनी इस क्लास को हम लोग करेंगे शुरू। आप सभी के साथ बहुत ही वैल्यूएबल टॉपिक का डिस्कशन किया जाएगा, बहुत ही वैल्यूएबल टॉपिक्स को हम लोग पढ़ने वाले हैं। अपनी क्लास को आप लोगों को शुरू से लेकर आखिर तक करना है और अपने सामने किसी भी तरीके का कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन नहीं आने देना है। जी हाँ, so let's begin our class. ठीक है, good evening, good evening, good evening. उम्मीद और आशा करते हैं कि आप सभी बच्चे अच्छे तरीके से अपने जीवन को जी रहे होंगे। एक बात आप सभी को बता दें क्लास नाइन्थ के प्यारे बच्चों की अब हमारी मुलाकात होगी कब कब? मंडे के दिन, वेडनेसडे के दिन और फ्राइडे के दिन। तो सप्ताह में ये जो तीन दिन है, शाम को आठ बजे हमारी और आपकी मुलाकात होगी। तो जो बच्चे कक्षा दसवीं के हैं उनसे तो होगी सात बजे और जो कक्षा नाइन्थ के हैं उनसे मुलाकात होगी आठ बजे। तो कक्षा नाइन्थ वाले जो हमारे बच्चे हैं उनके जो टॉपिक्स हैं वो हम मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडे में आप सभी के साथ करेंगे डिस्कस। आज हम लोग आप सभी के साथ इसका डिस्कशन कर रहे हैं। ठीक है जी, चलिए लेट्स बिगिन our class. आप सभी के साथ हम लोग इस बात को डिस्कस कर लें कि हमारी आज की क्लास में आप और मैं क्या पढ़ेंगे। हमारी आज की क्लास में हम लोग संस्थाओं का कामकाज इसको समझने वाले हैं। अब ये संस्थाएं क्या हैं, अब ये संस्थाएं क्या हैं, इसको समझने की कोशिश करें, है ना। क्लियर है यहां तक? Good evening, good evening sir, आप कितना हार्डवर्क करते हैं। अरे नियति गुप्ता धन्यवाद, कैसी हैं आप, है ना। सर आप हमेशा पढ़ाना। ठीक है दिव्या जी, हम पूरी कोशिश करेंगे कि हम ये आपको पढ़ाएं। वाह सर आज आप आए हैं, हाय दैया मैं तो मर ही जाऊंगी, क्या बात कर रही हैं आप। वाह सर जी आप आए हैं, धन्यवाद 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 धन्यवाद। आठ बज के बारह मिनट हो गए हैं। हमारी क्लास वैसे ही देर से स्टार्ट हुई है किसी टेक्निकल एरर की वजह से। तो अब ज़्यादा समय हम लोग क्या करेंगे, आप सभी के साथ नहीं डिस्कस करेंगे, अपनी क्लास को बस शुरू कर देते हैं और उसी के साथ कुछ वैल्यूएबल टॉपिक्स का डिस्कशन करना शुरू कर ही देंगे। तैयार हैं? एक बार आप लोग थम्स अप दे देंगे, जिसका मतलब ये होगा कि आप सभी बच्चे हमारी आज की इस क्लास को करने के लिए पूरे पूरे तौर पर तैयार हैं और आप सभी के समक्ष किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। एक बार थम्स अप दे दीजिए, जिसका मतलब ये होगा कि आप सभी बच्चे हमारी आज की इस क्लास को करने के लिए पूरे पूरे तौर पर तत्पर हैं। थम्स अप मांगता है भैया, थम्स अप। एक बार आप लोग कमेंट्स के अंदर भी और उसी के साथ साथ ऐप पर भी कमेंट्स के अंदर थम्स अप को दे दीजिए। ओहो, मिस फरजीन भी आ गई हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है miss Farzeen, we missed you a lot. चलिए, इतना लेट कैसे हो गया क्लास? कुछ टेक्निकल एरर था इसी वजह से हो गया है ना, जिनकी वजह से हुआ है उनसे मिला देंगे आप। चलो शुरुआत कर देते हैं आप सभी के साथ संस्थाओं का कामकाज, जिसका डिस्कशन करेंगे। देखो, जब भी हम लोग किसी देश के बारे में बात करते हैं, हमारा देश का नाम क्या है? हमारे देश का नाम है प्यारा भारत। और जो हमारा प्यारा भारत देश है, आखिर हमारा प्यारा भारत देश चलता कैसे है? अब हमारा प्यारा भारत देश इतना बड़ा है कि इसको चलाने के लिए एक आदमी की जरूरत नहीं है, हमें बहुत सारे ऑफिसेस चाहिए। क्या चाहिए? हमें बहुत सारे ऑफिस चाहिए। आप क्या देखते हैं कि कोई भी जो देश हो या फिर हमारा जो प्यारा भारत देश है, एक व्यक्ति के द्वारा या फिर एक व्यक्ति के समूह के द्वारा नहीं चल सकता। देश को चलाने के अलग अलग ऑफिसेस हैं और इन्हीं को अंग्रेजी में हम लोग संस्थाएं कहते हैं। हमारी आज की क्लास में हम लोग यही डिस्कस कर रहे हैं कि भारत में कौन कौन सी संस्थाएं हुआ करती हैं। भारत के अंदर आप तीन प्रकार की संस्थाओं को देखते हैं। एक को कहा जाता है विधायिका, है ना, एक को कहा जाता है विधायिका, दूसरी को कहा जाता है कार्यपालिका और तीसरी को क्या कहा जाता है? तीसरी को कहा जाता है न्यायपालिका। तो हम लोग यही देखेंगे कि हमारा पूरा का पूरा जो भारत देश है वो इन तीन संस्थाओं के द्वारा, न्यायपालिका, कार्यपालिका और विधायिका के द्वारा चलता है। विधायिका क्या है, कार्यपालिका क्या है, न्यायपालिका क्या है, ये किस तरीके से काम करती है, इनके क्या क्या परिप्रेक्ष्य होते हैं, उसको हम लोग समझने की कोशिश आप सभी के साथ अपनी आज की इस क्लास में करेंगे। क्लियर है? चलिए जी, बहुत ही बढ़िया। जी हाँ, तीन तरीके की आपकी प्रथाएं होती हैं। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि सीधे सरल तौर पर विधायिका क्या होती है, अगर मैं आपसे पूछूं कि विधायिका क्या होती है, क्या आप में से कोई बता पाएगा कि विधायिका से आप लोग क्या समझते हैं? बताइए, क्या आप में से कोई बताएगा कि विधायिका का मतलब क्या होता है? सर जी प्लीज मेरा नाम ले लीजिए, मीना जी ऑफिशियल वीडियो, आपका नाम ले लिया गया, आप जरा भांगड़ा करके दिखाइए मुझे, ठीक है। चलिए बताइए कि विधायिका से आप लोग क्या समझते हैं? What do you mean by विधायिका? एक बार जल्दी से आप लोग इसको एक्सप्लेन करना अगर आ, कर सकें तो बहुत ही बढ़िया होगा। आ, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, है ना। जरा बताइए कि आप विधायिका को कैसे डिफाइन करेंगे, कैसे इसे एक्सप्लेन करेंगे, आपके हिसाब से विधायिका क्या है? कृपया कॉपी मत कीजिएगा गूगल से, थोड़ा दिमाग लगाइएगा। नगमा जी भी आ गई हैं। आ, सर ये up board के लिए हैं? जी हाँ बेटा, ये सब बोर्ड्स के लिए हैं। सर क्लास नाइन्थ की हो रही है? जी हाँ सबा जी, क्लास नाइन्थ की हो रही है। सर मेरा कल एसएसटी का पेपर है, तो अच्छे तरीके से कीजिएगा, हमारा आशीर्वाद आपके साथ है। चलिए बहुत ही बढ़िया।
अब हम लोग ध्यान से देखते हैं। अब भाई विधायिका के बारे में बताइए कि क्या होता है, जो कानून बनाती है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया प्रिया जी, बहुत ही बढ़िया। और बच्चों के बारे में देखते हैं कि वो क्या कहते हैं कि विधायिका से आप लोग क्या समझते हैं। जरा बताइए कि विधायिका के बारे में आप लोगों का क्या कहना है। और विधायिका जो कानूनों को बनाती है, इसमें प्राइम मिनिस्टर होते हैं, बहुत अच्छी बात है। और देखते हैं कि और बच्चों का क्या कहना है भैया, और हमारे बच्चे क्या कहना चाहेंगे, इसको समझने की कोशिश कर लेते हैं। इसमें प्राइम मिनिस्टर होते हैं, कानून बनाए जाते हैं, बिल्कुल सही। जो संविधान बनाते हैं, जो गवर्नमेंट का कामकाज संभालती है, वही आपकी विधायिका है। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। चलिए, हमने देखा कि हमारे देश के अंदर तीन संस्थाएं हैं या फिर तीन ऑफिसेस हैं। एक को विधायिका कहा गया, उसी के साथ साथ एक को कहा गया कार्यपालिका, और उसी के साथ साथ तीसरी को क्या कहा गया, तीसरी को कहा गया न्यायपालिका। भाई हमारा देश क्या दुनिया का कोई भी देश इन तीन ही संस्थानों पर टिका हुआ है। ये तीन ही ऑफिसेस हैं जो पूरे देश को चलाती हैं। आपकी जो विधायिका है, इसका क्या काम होता है? विधायिका को अगर आप समझना चाहें तो विधायिका का मतलब होता है संसद, यानी कि हमारे देश का संसद क्या करता है, हमारे देश का संसद कानूनों को बनाता है। आप क्या देखते हैं कि देश में क्या चीजें कैसे करनी है, उसको बनाने के कानून होते हैं। याद करो जब देश में कोरोना आया था, साल 2019 में जब देश के अंदर कोरोना आया था, जब सबकी हालत हो गई थी खराब, उस समय देश के अंदर लॉकडाउन लगाने की बात आई थी कि देश के अंदर लॉकडाउन लगा दो, देश के सभी नागरिकों को घर में बंद कर दो। तो कानून बना, क्या बना, देश की विधायिका ने या फिर देश की संसद ने कानून को बनाया। अब कानून तो बना दिया आपकी विधायिका ने, इस कानून को लागू कौन करती है? इस कानून को लागू करती है हमारी कार्यपालिका। क्या करती है हमारी कार्यपालिका? जो भी कानून बना है ना हमारे नेताओं के द्वारा, उसे लागू करने का काम हमारी कार्यपालिका का होता है। कि जब देश में कोरोना आया और जब देश में यह कह दिया गया कि देश में अब लॉकडाउन लगेगा, भैया नेता लोगों ने तो कानून को बना दिया, लेकिन कानून को असली तौर पर लागू किसने किया? हमारे सरकारी अधिकारियों ने, हमारी पुलिस ने, हमारी आर्मी ने। आप क्या देखते हैं, कार्यपालिका का काम होता है जो कानून बने हैं उसको लागू किया जाए। क्लियर रहा? जी हाँ। अब बहुत से ऐसे लोग थे जो थोड़े चालाक थे, कह रहे थे भैया कोरोना वोरोना कुछ नहीं है, चलो बाहर घूमेंगे। और कुछ लोग थे ऐसे। और आप क्या देखते हैं कि जो हमारी कार्यपालिका थी, हमारे जो पुलिस अधिकारी थे, उनका स्वागत कर रहे थे डंडे के साथ कि भाई आ जाओ। तो जो लोग क्या करते थे, जो लोग कानून को नहीं मान रहे थे और जो लोग घर के बाहर गए थे कोरोना में, उनको क्या किया गया था, उनको न्यायपालिका में भेजा गया था, उनको दंड दिया गया था, उनको दंड दिया गया था। तो आप क्या देखते हैं कि किसी भी देश के अंदर विधायिका कानूनों को बनाती है, कार्यपालिका कानूनों को लागू करती है, और जो लोग कानूनों को नहीं मानते उनको दंड देने का काम या फिर किसी के साथ अगर अन्याय हो जाता है तो उसको न्याय देने का काम भी किसका होता है, हमारी न्यायपालिका के ही होता है। और इसी चैप्टर को हम लोग बहुत ही गहराई के साथ, भारत की विधायिका क्या है, भारत की विधायिका किस तरीके से काम करती है, भारत की विधायिका के क्या क्या परिप्रेक्ष्य हैं, उसे समझेंगे। उसी के साथ साथ हम लोग समझेंगे कार्यपालिका क्या है और न्यायपालिका क्या है। अब जरा सच सच बता दो, एक बात मैं आपसे पूछूंगा, सच सच बताना, तुम्हें मां भवानी की कसम, ठीक है जी, सच सच बताना, शिक्षा माता की कसम, आपको कि जब आप में से कोई एक ऐसा बच्चा था जो कोरोना के टाइम पर बाहर गया हो, क्या कोई ऐसा बच्चा था जिसे कोरोना के टाइम पर वो बाहर गया हो और उसे थोड़ा तोहफा मिल गया हो, है ना? आ, सर आप रोज ही आ जाइएगा, धन्यवाद नगमा जी, आ जाएंगे। बताइए क्या कोई ऐसा बच्चा था या फिर आपके घर में कोई ऐसा व्यक्ति रहा जो कह रहा था कि कोरोना होता ही नहीं है, हम तो बाहर जाएंगे, और फिर उसके बाद आपने क्या देखा कि उसे कार्यपालिका ने सजा दे दी और फिर न्यायपालिका से उसको थोड़ा दंड भी मिल गया। No sir I did not go. ठीक है सर। सर हाँ हमारी फैमिली में कोई था, हाँ भैया हर किसी की फैमिली में ऐसा कोई ना कोई शख्स था, मान ही नहीं रहे थे लोग, है ना। जी सर गिफ्ट नहीं मिला था लेकिन हम बाहर गए थे, कोई बात नहीं। जो कानूनों को बनाती है उसे न्यायपालिका कहा जाता है। तो यही पूरी की पूरी कहानी रहेगी जो हम लोग आप सभी के साथ अपनी आज की इस क्लास में पढ़ेंगे। क्लियर रहा? विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका ये किन तरीकों से काम करती है उसे समझने की कोशिश आप सभी के साथ अपनी आज की इस क्लास में हम लोग बहुत ही अच्छे तरीके से करने वाले हैं। ठीक है, कोई कंफ्यूजन नहीं है आप सभी के साथ, कोई भी कंफ्यूजन नहीं है ना। Let's begin the class. एक बार आप लोग थम्स अप दे दीजिए और उसी के साथ फिर हम लोग अपनी आज की इस क्लास को शुरू कर देंगे। आप सभी के साथ हम लोग अपनी आज की इस क्लास को शुरू कर देंगे। एक बार थम्स अप दे दीजिए, जिसका मतलब होगा कि आप सभी बच्चे पूरे पूरे तौर पर तैयार हैं। हम अपनी आज की क्लास को शुरू कर देंगे। सर मुझे विश्वास नहीं हो रहा कि आप लाइव आए हैं, अब तो विश्वास कर लीजिए मैं आ गया हूं। आगे बढ़ लेते हैं। हम लोग अपनी संस्थाओं के कामकाज के डिस्कशन को कर रहे हैं कि किसी भी देश के अंदर अगर आप क्या देखें कि जो किसी भी देश है वहां की जो सरकार होती है और उसे चलाने के लिए एक बहुत बड़ी टीम की जरूरत होती है। भैया अकेला एक व्यक्ति पूरे देश को नहीं चला सकता। एक अकेला प्रधानमंत्री, एक अकेला मुख्यमंत्री, एक अकेला राष्ट्रपति पूरे के पूरे राज्य को या फिर पूरे के पूरे देश को चला ही नहीं सकता। आप अपने घर को ही नहीं चला सकते, आपको अपनी मम्मी की पापा की मदद चाहिए होगी। आप क्या देखते हैं कि किसी भी देश को चलाने के लिए एक विशाल टीम की जरूरत होती है। और हमारे देश के अंदर क्या है कि हमारे देश के अंदर राजनेताओं के अलावा क्या है, आप देखते हैं कि एक टीम बनाई जाती है और ये लोग क्या होते हैं, ये लोग अनुभवी होते हैं और ये कुशलता रखते हैं, है ना। आप देखें कि हमारे देश के अंदर आपको अलग अलग नेता लोग दिखते हैं, ये अलग अलग राजनीतिक दलों से आते हैं और ये नेता लोग क्या करते हैं, ये सभी नेता लोग मिलकर क्या करते हैं, लोकसभा का सदस्य बन जाते हैं या फिर राज्यसभा का सदस्य बन जाते हैं। ठीक है, आपके नेता लोगों का काम क्या है, आपके नेता लोगों का काम है कि भैया ये एक समूह बनाए जिसे क्या कहा जाता है, जिसे सरकार कहा जाता है। और ये सरकार ही क्या करती है, ये सरकार ही देश को चलाने के कानून बनाती है, जिसे हम लोग विधायिका भी कहते हैं। तो मुख्य तौर पर हम अपने नेता लोगों को ही क्यों चुनते हैं, क्योंकि ना इनको ना अनुभव होता है। क्या होता है, इनको तकनीकी अनुभव होता है कि कैसे दुश्मन देश से लड़ना है, कैसे देश के अंदर गरीबी को कम करना है, कैसे देश के अंदर भुखमरी को खत्म करना है, कैसे देश के अंदर काम को अच्छा बढ़ाना है। इन लोगों के पास ना ज्ञान होता है। सर आप कमेंट्स गलत क्यों पढ़ते हैं, सर आप कमेंट्स गलत क्यों पढ़ते हैं, भैया नजर खराब है, बुढ़ापा आ गया है, क्या करें। ठीक है, तो आपके ये जो नेता लोग होते हैं मुख्य तौर पर, चाहे वो किसी भी दल से हो, इनका मुख्य काम क्या होता है कि ये दे, ये अपनी टीमें बना लेते हैं जिन्हें सरकार कहा जाता है, और ये सभी लोग मिलकर क्या करते हैं, देश को विकास के तौर पर, विकास के पथ पर ले जाने की कोशिश करते हैं। ठीक है, चलो अब जरा चेक करते हैं कि आप भारत के किन किन नेताओं को जानते हैं। आपके सामने अलग अलग राजनेताओं के चित्र रखे हुए हैं, आपको क्या कर लेना है, आपको बताना है कि आप इनमें से किस राजनेता को जानते पहचानते हैं। आपके सामने सबसे पहला चित्र रखा जा रहा है, आप जरा ये बता दीजिए कि ई का नाम क्या है, इस व्यक्ति का नाम क्या है, कौन है ये व्यक्ति, ये जो सज्जन है ये कौन है, बता दीजिए। नेता बनने के लिए एजुकेशन नहीं होती है कुछ किसी भी, हाँ बस आप भारत के नागरिक हो, है ना। बताइए कि जरा ये जो व्यक्ति है इनका नाम क्या है, देखते हैं कि आप में से कौन बता पाएगा। एक बच्चा कह रहे हैं कि सर नरेंद्र मोदी जी हैं। हाँ हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भैया। राष्ट्रपति जी हैं, नहीं राष्ट्रपति जी भी नहीं है। अनुराग करके एक बच्चा है, इसने सही आंसर दिया है, सर हमको नहीं पता। ठीक है, इनका नाम है राजे, राजनाथ सिंह और भारत के डिफेंस मिनिस्टर हैं। आज के समय में भारत की जो रक्षा है वो इनके हाथ में। देखिए इन सभी को जिम्मेदारी दी जाती है कि जिस काम में पारंगत होते हैं ना, कि भारत की भारत की जो सुरक्षा है वो इनको दे दी गई। उसी के साथ आप देखते हैं कि भारत के राष्ट्रपति, भारत के प्रधानमंत्री, ये सभी लोग होते हैं जो देश को आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं। अच्छा, इन संस्थाओं के जरिए क्या किया जाता है कि सरकार क्या होती है वो अपने कर्तव्यों का निर्वाह करती है। जो आपके चुने हुए ये नेता लोग होते हैं, ये जो तीन अलग अलग ऑफिसेस बताए थे ना, इसके जरिए क्या किया जाता है, इन तीनों संस्थानों के जरिए सरकार अपने कार्य को सही तरीके से करती है। और इस अध्याय के अंदर हम लोग क्या करेंगे, इसी पूरे की पूरी जो आपकी ये तीन संस्थाएं हैं उसको समझने की कोशिश करेंगे। ठीक, कि हमारा जो प्यारा भारत देश है, देश के जो नेता लोग संसद में बैठते हैं, ये संसद में बैठकर सिर्फ कानूनों को नहीं बनाते, कानूनों को लागू करना भी और उसी के साथ लोगों तक सही तरीके से कानूनों का क्रियान्वयन किया जा सके, उसका पालन किया जा सके, इसकी जिम्मेदारी भी किसकी होती है, हमारे प्यारे नेता लोगों की ही होती है। Baba is metro and missing you like hell है, मैं समझ नहीं पाया आप क्या कह रहे हैं। कोई बच्चा है शायद वो अंग्रेजी बोल रहा है। सर आपका नाम क्या है? हमारा नाम है आ, आ, क्या नाम है, नाम भूल गए। Sir, can you provide me the timetable of class 9th, please? Okay, there is a student who's speaking in English and saying, sir, can you provide me the timetable of class 9th, please? So there is an information which I would like to make here that we do not have the timetable yet in this class, but after the finishing of the class, we will be sharing. ठीक है, अंग्रेजी आ गई थी। चलिए शुरुआत कर देते हैं और हम लोग यहाँ पर आप सभी के साथ इस बात का डिस्कशन करना शुरू करेंगे कि आखिर देश के अंदर ये जो आपकी तीन संस्थाएं हैं जिसको हम लोग कह रहे हैं विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, किस तरीके से काम करती है। पुनीत ने टाइम टेबल दे दिया है, five P M math science, eight P M Monday, Wednesday and Friday. Thank you so much Puneet Soni ji, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ठीक है, चलिए अब हम लोग यहां से बहुत ही अच्छे तरीके से ये देखने की कोशिश कर लेते हैं कि आखिर ये संस्थानों का कामकाज किस प्रारूप में होगा। यहां तक किसी का कोई डाउट है तो पूछ लीजिए। Sir I like your English speaking, thank you so much. Sir आप इतने दिन कहाँ थे? <laughs> कहाँ थे उसको छोड़ दीजिए, अब आ गए हैं उसको कर लेते हैं, ठीक है। नगमा जी कहीं बिजी थे, बहुत दूर चले गए थे, आपने बुलाया तो हम आ गए। ओहो सर इतना जोर से इंग्लिश निकल गया आपका है। <laughs> चलिए जी एक बार आप सभी लोग बताइए क्या यहां तक कोई कंफ्यूजन है? अगर नहीं है तो फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। नम्रता जी आपका कमेंट पढ़ लिया गया है, आप चिंता ना करें। यहां तक किसी का कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है तो बताइए। No doubt, no doubt, no doubt, no doubt, thumbs up sir, no doubt, everything is clear sir, brilliant sir, no confusion sir, ठीक है जी। I like your you, thank you so much. चलिए अब हम लोग क्या देखते हैं कि हमें आखिर इन संस्थानों की जरूरत क्यों पड़ी। सबसे पहले हम इनके बारे में जानें कि विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका है क्या। क्यों ना हम लोग ये समझने की कोशिश करें कि क्या जरूरत पड़ी। भाई एक ही आदमी को रख देते, प्रधानमंत्री जी अकेले संभाल लेते, और ये जो आपके चार पांच नेता लोग हैं, वित्त मंत्री, रक्षा मंत्री, स्वास्थ्य मंत्री, शिक्षा मंत्री, यही देश को चला लेते। हमें ये तीन अलग अलग ऑफिसेस बनाने की जरूरत आखिर क्यों पड़ी, यही समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। आप क्या देखते हैं <coughs> कि सरकार पर लोगों को विभिन्न चीजें और सुविधाएं पहुंचाने की जिम्मेदारी होती है। आप क्या देखते हैं, बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। हमारा देश क्या है, हमारा देश एक लोकतांत्रिक देश है। बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, हम बहुत ही बेसिक तरीके से आपको बताएंगे। लोकतांत्रिक का मतलब क्या है कि हमारे देश के अंदर जनता के पास ही सारी शक्तियां होती हैं। जी हां, सच्ची बात है, जनता ही क्या करती है, डिसाइड करती है कि कौन नेता बनेगा कि नहीं बनेगा। हमारा देश एक लोकतांत्रिक देश है और असली पावर जनता के पास है। जनता अपने में से ही कुछ लोगों को चुनकर नेता बना देती है, ठीक है। अब कोई भी व्यक्ति अगर नेता बनता है तो ऐसे ही थोड़ी बन जाता है कि भैया खड़े हो गए और नेता बन गए। नहीं, नेता बनने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, आपको चुनाव में खड़ा होना पड़ता है। और चुनाव में खड़ा होने से पहले आपको वादे करने पड़ते हैं, कुछ बातें बतानी पड़ती हैं, कुछ प्रोमिसेस कहने पड़ते हैं कि भैया मैं आपकी शिक्षा अच्छी कर दूंगा, मैं आपके पास नौकरियां दे दूंगा, मैं आपको बहुत सारा क्या दे दूंगा, रोजगार दे दूंगा। ठीक है गंगा जी, क्लियर रहा? किसी भी लोकतांत्रिक देश के अंदर शक्ति जनता के पास होती है, जनता अपने में से ही कुछ लोगों को नेता चुन लेती है। अब ये जो नेता लोग बनते हैं ये चुनाव के द्वारा बनते हैं। और चुनाव कैसे होता है, चुनाव होता है वादों पर। जनता से वादे किए जाते हैं, बहुत सारे लोग खड़े होंगे, अलग अलग लोग खड़े हो जाते हैं। आपको पता है चुनाव ऐसे ही तो होता है, अलग अलग लोग खड़े होते हैं। मान लीजिए कि ये पांच लोग खड़े हो गए, पतले पतले पांच लोग खड़े हो गए। अब सभी ने अलग अलग वादे किए। ये जो बी ऑप्शन था ना, बी, इसने अच्छे ज्यादा वादे किए, जनता ने इसको वोट दे दिए। अब जो ये नेता जीत गया, अब ये नेता जीत गया और इसके पास शक्तियां आ गई। ध्यान से सुनिएगा, आप क्या देखते हैं कि ये जो नेता है जिसने चुनाव में खड़े होने के बाद वादा किया और वादा करने के बाद क्या हुआ, ये जीत गया। अब क्या होगा, आप सभी को पता है कि अब इसको वादों को पूरा भी तो करना होगा। ऐसा थोड़ी है कि वादा किया और गुप्पा, नहीं, वादा किया है निभाना पड़ेगा, है ना।
लोकतंत्र में सारी शक्तियां जनता के पास होती हैं, बिल्कुल सही भाई, लोकतंत्र है। और आप सभी को पता है कि सर गंगा नहीं गगन है, अरे भैया सॉरी। आप क्या देखते हैं कि <clears throat> लोकतंत्र है, जो वादे किए हैं वो निभाने पड़ेंगे, और इसीलिए क्या होता है कि जनता से जो वादे किए हैं ना उसको जनता तक पहुंचाना, इसीलिए सारी की सारी क्या है, हमें अपने इन तीन अलग अलग संस्थानों की, किसकी, विधायिका की, उसी के साथ साथ हमारी कार्यपालिका की, और उसी के साथ साथ हमें न्यायपालिका की जरूरत होती है। सिंपल रहा, बहुत आसान रहा कि जो नेता लोग हैं जो चुनकर आए हैं उन्होंने जनता से वादे किए हैं, उन वादों को पूरा करना है, और इन्हीं वादों को पूरा करने के लिए देश में तीन अलग अलग संस्थान उपस्थित हैं, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। कोई कंफ्यूजन यहां तक? चुनाव आ गए हैं बट हमें कुछ नहीं पता था, अब पता चल गया। बहुत अच्छी बात है नर्मदा जी, क्लियर है? अब यहां तक क्लियर है, कोई कंफ्यूजन नहीं है? जी हां, बहुत ही अच्छे तरीके से हमने इस चीज को क्लियर किया। अब आगे की कहानी देखते हैं कि जो वादे किए होते हैं ना चुनाव में, उनको पूरा करने की जिम्मेदारी नेता लोगों पर होती है, और लोगों का कल्याण करना कि भाई लोगों का जीवन अच्छा हो। कहा था चुनाव में खड़ा होकर ऐसे कि मैं आपको शिक्षा दूंगा, मैं आपको रोजगार दूंगा, मैं आपको स्वास्थ्य दूंगा, और मैं आपके घर में फ्री बिजली दूंगा, मैं आपको वाईफाई दूंगा, मैं आपको लैपटॉप दूंगा, और मैं आपकी शादी करा दूंगा। ऐसे कह देते हैं कुछ लोग, है ना। आप क्या देखते हैं कि समाज का कल्याण हो, इसकी जिम्मेदारी सरकार की होती है, और सरकार क्या करती है, समाज कल्याण। समाज कल्याण का मतलब क्या है कि सबको अच्छा जीवन मिले, इसके लिए सरकार को क्या करना पड़ता है, इसके लिए सरकार को अलग अलग योजनाएं बनानी पड़ती हैं। और सरकार को क्या चाहिए होता है, सरकार को पैसे की जरूरत होती है। कोई भी जो देश है वो चलता कैसे है भाई, कोई भी देश टैक्स से चलता है। कैसे चलता है? क्या आपके दिमाग में कभी यह सवाल नहीं आया कि हमारा प्यारा भारत देश चलता कैसे है, है ना? जी हाँ, अगर प्रॉमिस किया है तो उसे निभाना पड़ेगा ही। क्या आपके दिमाग में कभी यह सवाल नहीं आया कि हमारा प्यारा भारत देश आखिर चलता कैसे है? हमारा प्यारा भारत देश हो या फिर दुनिया का कोई भी देश हो, वो टैक्स से चलता है। कैसे चलता है? टैक्स। टैक्स का मतलब क्या होता है कि जैसे आपके घर में क्या होता है, आपके मम्मी है या फिर आपके पापा हैं, मम्मी पापा क्या करते होंगे, या तो अपना काम होगा या फिर किसी के यहाँ सर्विस करते होंगे, जॉब करते होंगे, और एक महीना सर्विस करने के बाद उनको सैलरी मिलती होगी, तनख्वाह मिलती होगी, और तनख्वाह मिलने से घर को चलाया जाता है। ऐसे ही पूरा इतना बड़ा देश है, देश को कैसे चलाएं? तो देश को चलाया जाता है कैसे? क्या Doubtnut फैमिली टैक्स देती है? हाँ जी देती है। आप क्या देखते हैं कि आ, अगर हम बात करें मुख्य तौर पर कि जैसे आपका घर पैसे से चलता है, वैसे ही पूरा देश टैक्स से चलता है। टैक्स का मतलब यह हुआ कि देश का हर एक व्यक्ति से क्या किया जाता है, कुछ कुछ पैसा ले लिया जाता है। अगर आप साबुन लेते हैं उस पर भी, अगर आप आ, फिल्म देखने जाते हैं उस पर भी, आप मोबाइल रिचार्ज कराते हैं उस पर भी, आप Doubtnut का कोर्स खरीदते हैं उस पर भी, हर एक चीज पर क्या होता है, टैक्स लिया जाता है और टैक्स दिया जाता है। सर क्या आप class 9 की पूरी क्लास लेंगे? प्लीज बता दीजिए, हम पूरी कोशिश करेंगे कि हम class 9 की पूरी क्लास लें, ठीक है जी।
क्लियर रहा? तो कुछ इस तरीके से आप क्या देखते हैं कि चीजें की जाती हैं और उसी टैक्स से क्या किया जाता है, देश को चलाया जाता है। सरकारी मशीनरी को चलाने की जरूरत पड़ती है कि देश को जो आगे बढ़ाया जाए इसी तरीके से चलाया जाए। अब सरकार जो है, ठीक है, अब आपके जो नेता लोग हैं, ऐसा थोड़ी होगा कि सबके घर घर जाकर पैसे लेंगे, नहीं। इसीलिए क्या है, हमें अधिकारियों की जरूरत होती है, हमें उन अधिकारियों की जरूरत होती है जो जनता से टैक्स को कलेक्ट कर सके, है ना। अब आपके देश में कितने नेता हैं, मुट्ठी भर तो नेता हैं। अब ये पूरे देश से टैक्स थोड़ी ले सकते हैं। अब देश में सबसे पहले क्या चीज चाहिए, देश में सबसे पहले हमें टैक्स चाहिए ताकि हम देश को चला सकें। और उसी लिए हमें पता चल जाता है कि जो वादे किए हैं उनको पूरा करने के लिए और देश को चलाने के लिए जो पैसा चाहिए उसको प्राप्त करने के लिए हमें अपने संस्थाओं की जरूरत पड़ती है। क्लियर है यहां तक? कोई कंफ्यूजन यहां तक बताइए? Is there any confusion till now? आपको बहुत मिस किया हूं सर मैं, सर मैं बहुत मिस किया हूं आपको। कोई बात नहीं भैया, अब आ गए हैं, अब मिस मत कीजिएगा। कोई कंफ्यूजन यहां तक? सर आपका ब्राइट बहुत कम हो गया। ब्राइट मतलब क्या मैं काला हो गया हूं? क्या मैं काला हो गया हूं? क्या आप मुझे कह रहे हैं कि मैं सांवला हो गया हूं? जीएसटी क्या होती है आगे बता देंगे, सोनू जी आगे बता देंगे। अब यहां तक तो हमने देख लिया कि किसी भी जो आपकी संस्था है, ये जितने भी आपके ऑफिसेस होते हैं, यानी कि आपकी विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका क्यों बनी, ताकि जो वादे किए हैं नेता लोगों ने वो पूरा हो सके, सबका कल्याण हो सके। देश को चलाने के लिए जो पैसा चाहिए वो अकेले नेता लोग नहीं जोड़ सकते, उस पैसे की प्राप्ति के लिए ऑफिस चाहिए, अधिकारी चाहिए, और इसीलिए हमें संस्थानों की जरूरत पड़ती है। No sir, everything is clear, thank you so much. अब यहां से हम लोग क्या देखते हैं, अब यहां से हम लोग देखते हैं कि सरकार के कई अंग और विभाग होते हैं। पूरे देश के अंदर जो आपकी सरकार है, ये जो नेता लोग हैं, शिक्षा का एक डिपार्टमेंट बना दिया जो देश की शिक्षा को अच्छा करेगा। उसी के साथ आप देखते हैं कि देश के स्वास्थ्य को अच्छा करने के लिए हमने स्वास्थ्य डिपार्टमेंट बना दिया, देश की सुरक्षा की जाए इसके लिए हमने रक्षा मंत्रालय बना दिया, अलग अलग डिपार्टमेंट्स हमने बनाए हैं। ठीक है। No sir, you are always looking handsome, ओहो <laughs> ठीक है। तो देश के अंदर आप क्या देखते हैं कि हमारे देश के अंदर तीन प्रकार की सरकारें पूरे पूरे तौर पर आपको दिखती हैं, और इनकी जिम्मेदारी क्या होती है, इन सरकारों की जिम्मेदारी होती है कि वो अपने अपने इलाके को सही तरीके से चलाएं। अब यहां से बहुत महत्वपूर्ण आपका सवाल आएगा, आप सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है कि बिल्कुल ध्यान से इस बात को सुनिएगा, जो आपको बताया जा रहा है इसको पूरे ध्यान से आप लोग सुनते रहिएगा। हमारे देश के अंदर जो गवर्नमेंट्स हैं या फिर जो आपकी सरकारें हैं वो तीन रूप में होती हैं। किस तरीके से होती हैं? तीन रूप में। सरकार क्या है? सरकार का मतलब क्या होता है कि जो आपके नेता लोग हैं ना, उनके ग्रुप को आप लोग क्या कहते हैं? उनके ग्रुप को आप लोग सरकार कहते हैं। जितने भी जीते हुए नेता होते हैं उनके ग्रुप को आप लोग सरकार कहते हैं। देखो, देश में हमारी एक सरकार है जिसे कहा जाता है केंद्र सरकार, अंग्रेजी में कहते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट।
दूसरी प्रकार की जो हमारी सरकार होती है उसे कहा जाता है राज्य सरकार, अंग्रेजी में कहा जाता है स्टेट गवर्नमेंट। और तीसरे प्रकार की जो आपकी सरकार होती है उसे कहा जाता है लोकल गवर्नमेंट्स, जिसके अंदर आप लोग क्या कहते हैं, जिसको हम लोग स्थानीय सरकार के नाम से जानते हैं हिंदी में। स्थानीय सरकार का मतलब हुआ गांव के लिए आपकी पंचायत और उसी के लिए शहर के लिए आप क्या देखते हैं कि आपका नगर पालिका या फिर नगर निगम। अब ध्यान से सुनिएगा, अब ध्यान से सुनिएगा, बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। पूरे देश को आगे करने की जिम्मेदारी हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट की है। पूरा देश विकसित करे, हमारा पूरा देश आगे बढ़े, हमारा पूरा देश बहुत तेजी के साथ विकास की ओर जाए, दुनिया का सबसे शक्तिशाली देश बने, इसकी जिम्मेदारी सेंट्रल गवर्नमेंट की होती है। और सेंट्रल गवर्नमेंट जिसे हम लोग केंद्र सरकार कहते हैं, इसका जो मुखिया होता है उसको कहा जाता है प्रधानमंत्री, यानी कि प्रधानमंत्री जी। और उसी के साथ साथ आपकी जो केंद्र सरकार है इसकी ये जिम्मेदारी है कि पूरे देश को आगे बढ़ाया जाए। ऐसे ही भारत के हर राज्य में आपको एक सरकार दिखेगी। यूपी की अपनी सरकार है, बिहार की अपनी सरकार है, एमपी की अपनी सरकार है, झारखंड की अपनी सरकार है, पंजाब की अपनी सरकार है, हरियाणा की अपनी सरकार है, तमिलनाडु की अपनी है, आंध्र प्रदेश की अपनी है, कर्नाटका की अपनी है, ठीक है, तेलंगाना की अपनी है। हर राज्य की अपनी सरकार है और हर राज्य की ये सरकार की ये जिम्मेदारी होती है कि वो अपने राज्य को विकसित करे। यूपी राज्य की सरकार यूपी को विकसित करेगी, बिहार राज्य की सरकार बिहार को, तमिलनाडु राज्य की सरकार तमिल को। और राज्य सरकार का जो मुखिया होता है उसे हम लोग मुख्यमंत्री कहते हैं। क्लियर रहा? जी हाँ। अब राज्य को आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी राज्य सरकार की, देश को आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर केंद्र सरकार की, और आपके जो गांव हैं उसको आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी आपकी पंचायत की रख दी गई है, और राज्यों में जो आपके शहर होते हैं उसको आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी आपकी न्याय नगर पालिका की कर दी गई है। कि इसी तरीके से जब काम को बांट दिया जाता है तब काम सही तरीके से होता है, जब काम को बांट दिया जाता है तो काम सही तरीके से होता है या फिर सुचारू तरीके से होता है। नाइन्थ का पढ़ाया जा रहा है, जी हाँ नाइन्थ का ही पढ़ाया जा रहा है, है ना। मान लो कि मैंने आपको काम दे दिया कि भाई मुझे जल्दी से क्या करो, पचास गुब्बारे फुला के दो। आप कहोगे सर पचास गुब्बारे पांच मिनट में कैसे फूलेंगे? और मैं कहूंगा अकेले आपको करने हैं तो आप घबरा जाएंगे। वहीं मैं आपसे कह दूं कि अपने दस दोस्तों को बुला लो, पांच मिनट देता हूं, आप फटाक से फोन मिलाओगे, दस दोस्त आपके आ जाएंगे और आप पांच मिनट के अंदर गुब्बारों को फुला दोगे। आप क्या करते हैं कि जब काम को बांट देते हैं, जब देश के विकास के काम को बांट दिया गया केंद्र सरकार, राज्य सरकार और स्थानीय सरकार में, तो काम सुचारू रूप से हो पाया। कुछ इसी तरीके से आप देखते हैं कि जब काम को डिवाइड कर दिया जाता है तो काम सुचारू रूप से होता है और काम सही तरीके से होता है। ठीक है जी, हेमंत सोरेन जी की आप बात कह रहे थे बेटा, वो पढ़ ली गई है, धन्यवाद। Good evening sir, I am the new student, thank you so much for coming into our class, it's our pleasure that you are joining our class, please do come regularly. Clear रहा यहां तक? कोई कंफ्यूजन है बताइए, कोई कंफ्यूजन यहां तक? यहां तक कोई कंफ्यूजन किसी का?
है ना। सर ये क्लास टेंथ का है क्या? नहीं बेटा क्लास टेंथ का नहीं है, क्लास नाइन्थ का है, लेकिन क्लास टेंथ के भी बहुत सारे पॉइंट्स यहां से आप लोग देख सकते हैं। सर हेमंत सोरेन रोजगार देने का वादा किया था लेकिन पूरा नहीं किया, तो क्या उन्हें सजा क्यों नहीं मिलती? हाँ, ये देश की सरकार की बात है, मतलब ये गलत बात है कि अगर आपके नेता लोग वादा करते हैं और उस वादे को पूरा नहीं करते तो ये जनता के ऊपर है। अगर कोई नेता है, मान लीजिए मैं नेता हूं, मैं चुनाव में खड़ा हुआ, मैंने आपसे वादा किया कि आप मुझे वोट दे दो, मैं आपको नौकरी दे दूंगा, लेकिन मैंने आपको नौकरी नहीं दी, अगले पांच साल बाद तो दोबारा चुनाव आएंगे, मुझे वोट मत दो, मुझे हरा दो, ठीक है। देश के अंदर असली पावर जनता के हाथ में है। अगर कोई नेता चालाकी से जीत जाए और फिर जनता की बातें पूरा ना करे तो आपके पास अवसर है, आपके पास वोट की पावर है, आप अपने वोट की पावर से क्या कर सकते हैं, उसे हरा सकते हैं, उसे हटा सकते हैं। ये है असली शक्ति आपके पास। तो अपने वोट की पावर को पहचानें, हमेशा वोट दें। अभी तो नहीं देंगे, जब आप थोड़े बड़े हो जाएंगे, जब आपकी थोड़ी मूछें निकल जाएंगी तब आप देंगे, ठीक है। यही पूरी की पूरी कहानी रही। अब आप देखते हैं कि सरकार के जो आपके विभिन्न विभाग हैं और अंग हैं, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, इसी को हम लोग सरकारी संस्था कहते हैं। और ये सभी लोग क्या करते हैं, ये जो आपके सरकार के अलग अलग अंग हैं, ये सारे क्या कोशिश करते हैं कि इस तरीके से काम किया जाए कि काम को बांट दिया जाए, और जब काम को बांट दिया जाएगा तो काम सुचारू रूप से होगा, ठीक है। और हम क्या देखते हैं कि हमारे देश के अंदर मुख्य तौर पर हमारे देश में जो आपकी संस्थाएं बांटी गई हैं, जो काम को बांटा गया है, वो तीन परिप्रेक्ष्य में बांटा है। एक को कहा जाता है विधायिका, यानी कि एक ऐसी संस्था जो देश को चलाने के कानून बनाती है, और देश के कानून कहां बनते हैं, इस महान स्थान पर बनते हैं जो देश का संविधान, जहां पर हम देखते हैं कि हमारे नेता लोग बैठते हैं, देश का संसद। विधायिका यानी कि जहां पर कानूनों को बनाया जाता है। कार्यपालिका कि जो कानून बन गए उसको लागू कराने की जिम्मेदारी हमारे अधिकारियों की होती है। और फिर न्यायपालिका की अगर कोई कानूनों को नहीं मान रहा तो उन कानूनों को सजा देने की जिम्मेदारी हमारी न्यायपालिका की होती है। तो किसी भी देश के अंदर या फिर हमारे प्यारे भारत देश के अंदर कानून बनाए जो जाते हैं, देश को जो चलाया जाता है, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के परिप्रेक्ष्य में चलाया जाता है। बिल्कुल सही, ठीक है, यस सर, क्लियर है। सर आपने हिमालय वाला चैप्टर बहुत अच्छे से पढ़ाया था, बहुत बहुत धन्यवाद बेटा आपका। सर स्लाइड बैक कर दो प्लीज, स्लाइड बैक कर दूं? चलो भैया स्लाइड बैक कर दी, छू, ठीक है, क्लियर है यहां तक। ये तो कुछ रॉकेट साइंस हमने करी नहीं, मैं आपको 10 सेकंड देता हूं, अगर आप लिखना चाह रहे हैं तो आप लिख सकते हैं, है ना। बहुत सिंपल बात है, अगर आप सुन भी लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ज्यादा जटिलता तो हम रखते ही नहीं है। क्लियर है ना यहां तक किसी के साथ? सर आप सोशल साइंस बहुत अच्छे से पढ़ाते हैं, रविकांत जी कह रहे हैं, आपका धन्यवाद रविकांत जी, है ना, बहुत प्यारा नाम है आपका।
सर मेरे बुक में ये चैप्टर नहीं है, अलग है। नहीं बेटा, आपके बुक में भी चैप्टर होगा, बस अलग नाम से होगा। अलग अलग बोर्ड्स में अलग अलग नाम से है, लेकिन ये चैप्टर हर एक बोर्ड के अंदर उपस्थित है। क्लास नाइन्थ का कोई भी ऐसा बोर्ड नहीं है जहां पर यह चैप्टर नहीं है। चैप्टर का नाम अलग होगा, चैप्टर का नाम चंपाकली रख देंगे, बट चैप्टर की कहानी यही है पूरी की पूरी, तो आप घबराइएगा नहीं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सर हिस्ट्री पढ़ाओ, चलो भैया बंद कर दो, हिस्ट्री पढ़ेंगे। अरे भैया पढ़ा देंगे यार, पढ़ा देंगे, ठीक है। चलिए अब आगे की कहानी देखते हैं कि हमारे जो प्रधानमंत्री होते हैं और जो सभी कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं, ये क्या करते हैं, ये देश से संबंधित अहम अहम फैसले लेते हैं। हमारे देश के प्रधानमंत्री का काम क्या है? हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का काम क्या है? भाई देश का विकास करना। क्या करना? देश का विकास करना। लेकिन प्रधानमंत्री के पास बहुत सारा काम है और इन्होंने क्या किया, इन्होंने अपनी टीम बना रखी है। प्रधानमंत्री की भी अपनी टीम है और इस टीम को क्या कहा जाता है, इसी टीम को हम लोग कहते हैं मंत्रिमंडल। क्या कहा जाता है? मंत्रिमंडल। कि प्रधानमंत्री जी ने देश के अलग अलग काम इन लोगों में बांट दिए हैं। राजनाथ जी को दे दिया है देश की सुरक्षा की जिम्मेदारी, नितिन गडकरी को दे दी है देश की क्या है बच्चों, सड़क बनाने की जिम्मेदारी। उसी के साथ आप देखते हैं कि अमित शाह जी को दे दी है देश के घर के अंदर शांति बनी रहे, विदेश क्या है आप गृह मंत्री की जिम्मेदारी। ठीक, तो अलग अलग मंत्रालय अलग अलग नेताओं के बीच में बांट दिए जाते हैं। विदेश मंत्री के जी दूसरे देशों के साथ आप बातचीत करेंगे। तो प्रधानमंत्री जी का काम है विकास करना, लेकिन अकेले तो ये नहीं कर सकते, तो ये क्या करते हैं, अपनी टीम बनाते हैं जिनको कहा जाता है मंत्रिमंडल। और ये सभी लोग क्या करते हैं, ये सभी लोग सरकारी नौकर अधिकारियों यानी कि मंत्री लोग और जो आपके सरकारी अधिकारी होते हैं, सरकारी अधिकारी का मतलब कि आपके जितने भी आईएएस आईपीएस होते हैं ना, ये सभी लोग मिलकर क्या करते हैं, देश को मजबूत करने की कोशिश करते हैं। और अगर कभी कभार क्या हो जाए कि सरकार और जनता के बीच में किसी बात को लेकर कोई विवाद हो जाए तो देश की सर्वोच्च न्यायालय ही फैसला देती है। याद है देश के अंदर किसान आंदोलन हुआ था, जी हाँ, देश की जनता और देश की सरकार के बीच में विवाद हो गया, तो भैया देश के न्यायालय ने तो फैसला दिया था कि कुछ गलत हो रहा है, जरा रुक जाओ, सरकार गलत कानून बना रही है, जरा रुक जाओ, इसको क्या करेंगे, फैसले का हल निकालेंगे। तो हमारी देश की सर्वोच्च न्यायालय क्या करती है, इस विवाद को सुलझाने की कोशिश करती है। क्लियर रहा कि हमें संस्थानों की जरूरत क्यों है, वो हमने देख लिया। क्लियर है यहां तक? सर आप बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं, धन्यवाद बेटा। क्लियर है यहां तक, कोई कंफ्यूजन है? आगे बढ़े। What is cabinet? Cabinet का मतलब होता है एक ग्रुप। जितने भी आपके मंत्रिमंडल होते हैं, आप इसे मंत्रिमंडल कह लीजिए, इंग्लिश में इसे कैबिनेट कहा जाता है। कैबिनेट मतलब देश के अंदर आप देखें कि प्रधानमंत्री हैं, प्रधानमंत्री की जिम्मेदारी है देश को विकास में विकास करना, लेकिन देश के अलग अलग काम है। देश की शिक्षा, अब एक शिक्षा मंत्री बना दिया कि भाई तुम देश की शिक्षा को देखो। अब देश के अंदर स्वास्थ्य को अच्छा करना है, एक मंत्री बना दिया देश का स्वास्थ्य मंत्री। अब देश के अंदर सुरक्षा को अच्छा करना है तो देश का सुरक्षा मंत्री बना दिया। अब देश के अंदर हमें फाइनेंस, पैसे को बढ़ाना है, अपने देश के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर को अच्छा करना है तो एक फाइनेंस मिनिस्टर बिठा दिया। अब ये जो सारे मंत्री होते हैं इनको इकट्ठा एक नाम दे दिया जाता है मंत्रिमंडल, और अंग्रेजी में इसे कैबिनेट कहा जाता है। ठीक है, क्लियर रहा?
सर मैं स्टडी नहीं कर पा रही हूं, पहले आठ घंटे तक तरीका था, प्लीज हेल्प मी। अच्छा, क्लास के आखिर में आपका डाउट क्लियर कर देंगे, ठीक। अब आगे की कहानी देख लेते हैं कि संस्थाओं से क्या क्या लाभ है। टाइम टेबल बेटा क्लास के आखिर में बता देंगे। संस्थानों से क्या क्या लाभ है वो देख लेते हैं कि आपकी जो विभिन्न संस्थाएं हैं ये किसी भी फैसले को लेने में क्या करती हैं, पहले आम सहमति से सुनिश्चित करती हैं। देखिए अलग अलग संस्थाएं हैं, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, तो जो देश में फैसले लिए जाते हैं वो बहुत ही सोच समझकर किए जाते हैं। एक व्यक्ति के पास तो फैसले लेने की ताकत नहीं है कि देश के प्रधानमंत्री अकेले ही कोई कानून बना देंगे, नहीं, इन सभी के साथ चलना पड़ता है, इन सभी से राय लेनी पड़ती है इनको। तो आप लोग क्या देखते हैं कि जब सभी संस्थाएं होती हैं और काम बटा होता है तो फैसले सही तरीके से होते हैं और फैसले लेने में क्या होता है, गलतियां बहुत कम आपको होती हुई दिखती हैं। इससे कुछ हानि भी हो जाती है मेरे भाई। हानि क्या होती है कि फैसले लेने में ना बहुत लंबा समय लग जाता है, क्योंकि हर चीज पर डिस्कशन होगा कि भाई हमें ये कानून बनाना है, तो कानून बनाने के लिए क्या होगा, पहले डिस्कशन किया जाएगा। हर एक चीज पर आप देखते हैं कि डिस्कशन किया जाता है और इस डिस्कशन से बहुत सारा समय कहीं ना कहीं क्या लगता है आपको व्यर्थ होता हुआ लगता है। लेकिन नहीं, आप याद रखिएगा कि जब भी कोई फैसला डिस्कशन करके किया जाता है तो वो फैसला सफल होता है, अन्यथा वो फैसला असफल हो जाता है। आपको पता ना, जल्दी का काम शैतान का काम होता है। और जब कोई काम बहुत सोच समझ कर किया जाता है, बहुत ही समझदारी के साथ किया जाता है, तो वो काम सही होता है। और यहां पर हमने आप सभी के साथ अपनी आज की क्लास के इन महत्वपूर्ण बिंदुओं को किया। आज की क्लास में हमने संस्थाएं क्या हैं, भारत में किस किस प्रकार की संस्था है और इन संस्थाओं का क्या कामकाज है, उस परिप्रेक्ष्य को जानने की कोशिश की और इसकी थोड़ी सी भूमिका आज के सा, आपके सामने रखी, संस्थाओं की जरूरत क्या है, और उसी के साथ साथ हमने ये भी डिस्कस किया कि संस्थाओं के लाभ और हानि क्या है। अब हम लोग आप सभी के साथ आज की क्लास के क्विज के सवाल करेंगे, तैयार हो जाइए। जी हाँ, हर फैसले लेने में डिस्कशन किया जाता है। सर जी आप हमारे घर आइएगा, ठीक है जी, जरूर आ जाएंगे, चाय वाय पिला दीजिएगा, बिरयानी खिला दीजिएगा। क्लियर है यहां तक? कंफ्यूज स्टार्ट कर दें अपना आज का ये जो क्विज है, बताइए। डिस्कशन कहाँ होता है? देश की संसद में ही होता है। देश की संसद में जो नेता लोग बैठते हैं क्या कर रहे होते हैं कि इस पर कानून बनना चाहिए, वो कहते हैं कि नहीं बनना चाहिए, काहे नहीं बनना चाहिए, आहे नहीं बनना चाहिए। ठीक है सर, रोज आपकी रिकॉर्डेड क्लास देखती हूँ, but I am happy that today you are live, thank you so much. ठीक, अब आगे बढ़े, क्विज के स्टार्ट कर दें। अगर क्विज करना चाहते हो तो भैया थम्स अप दे दो जल्दी से, है ना, जल्दी से थम्स अप दे दो। अच्छा, अगर आप लोग क्लास एट्थ में हैं, बहुत से बच्चे जो हमारे होंगे वो क्लास एट्थ से क्लास नाइन्थ में आ गए होंगे, है ना, तो नन्हे मुन्ने एट्थ क्लास के बच्चों शायद आप लोग पहली बार मुझसे मिल रहे होंगे, तो क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ में जो आपकी सोशल साइंस होगी वो हम ही देखेंगे।
और जो बच्चे पुराने नाइन्थ वाले हैं वो तो जानते ही हैं हमें, तो जो बच्चे क्लास एट से नाइन्थ में आए हैं वो अपने साथियों को बता दें कि Doubtnut पर सोशल साइंस और अलग अलग सब्जेक्ट्स की क्लास स्टार्ट हो चुकी है। जो नाइन्थ वाले हैं वो तो जानते ही हैं, उनको तो बताने की जरूरत ही नहीं, वो तो हमारे पुराने चेले हैं। <laughs> चलिए जी अपनी क्लास को स्टार्ट कर देते हैं। और हमारे सामने आज की क्लास का पहला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन राजनीतिक कार्यपालिका का हिस्सा होता है। सवाल थोड़ा जटिल है, इसको एक्सप्लेन नहीं कर, एक्सप्लेन करेंगे बाद में। आपके सामने चार ऑप्शन है, आप लोग सही ऑप्शन का आंसर दे दीजिए। आप लोग जल्दी से क्या कीजिए, आंसर दे दीजिए। आपके सामने चार ऑप्शन है कि राजनीतिक कार्यपालिका क्या है। चार ऑप्शन ABCD, कमेंट के अंदर आप लोग अपने आंसर को लिख देंगे, पोल आपके पास नहीं जा पाएगा, तो आप जल्दी से क्या कर सकते हैं, आंसर को लिख सकते हैं। पोल नहीं भेज पाएंगे बट आप कमेंट में आंसर को लिख दीजिएगा। अधिकतर बच्चे कह रहे हैं सी सी, ठीक है, बहुत ही बढ़िया सर, आपने मौज कर दी, धन्यवाद। हाँ देखिए, जब भी हम लोग बात करें कि निम्न में से कौन राजनीतिक कार्यपालिका का हिस्सा है, तो आपको पता होना चाहिए कि राजनीतिक कार्यपालिका का मतलब क्या हुआ। कार्यपालिका का मतलब होता है कानूनों को लागू करना, है ना। और देश के अंदर आप क्या देखते हैं, जो हमारी कार्यपालिका है इसके दो रूप हैं। सर आपने तो पढ़ाया ही नहीं कार्यपालिका। भाई पढ़ाया नहीं है, लेकिन हम चेक कर रहे हैं, पढ़ा देंगे आने आगे फ्यूचर में, टेंशन नहीं लीजिए, लेक्चर नंबर टू में पढ़ा देंगे। राजनीतिक कार्यपालिका के कहा जाता है कि देश के आपके वो मंत्री जिनके पास जिम्मेदारी होती है देश को आगे बढ़ाने की, उसे राजनीतिक कार्यपालिका कहते हैं। साधारण कार्यपालिका वो होती है जहां पर आपके सरकारी अधिकारी होते हैं, जैसे पुलिस वाले काम को फॉलो करते हैं। वहीं राजनीतिक कार्यपालिका जो ऑर्डर देते हैं उनको राजनीतिक कार्यपालिका के तौर पर जाना जाता है। ठीक है, I think option B no, the right option is option C. अगला सवाल देख लेते हैं कि अगर आपको भारत का राष्ट्रपति चुना जाए तो आप निम्नलिखित में से कौन सा फैसला खुद कर सकते हैं। मान लो जो कि भैया मुबारकबाद हो, आप भारत के राष्ट्रपति बन गए, तो आप कौन सा फैसला खुद कर सकते हैं ये आपको बताना होगा। चार ऑप्शन है, मैं स्क्रीन से हट चुका हूं, आपको सही ऑप्शन को चूज कर लेना है। बताइए क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर आपको क्या लगता है? एबीसीडी चार ऑप्शंस हैं, सही ऑप्शन को बताइए। अरे सर हम तो लेट हो गए सर, कोई बात नहीं। देखिए मुख्य तौर पर अगर आप देखें कि जो भारत के राष्ट्रपति होते हैं वो जो फैसला अपने आप कर सकते हैं वो क्या है, वो अपनी पसंद के व्यक्ति को प्रधानमंत्री चुन सकते हैं, लोकसभा में बहुमत वाले प्रधानमंत्री को उसके पद से हटा सकते हैं, वो दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक विधेयक पर पुनर्विचार कर सकते हैं, मंत्री परिषद में अपने पसंद के नेताओं का चयन कर सकते हैं। सही जो ऑप्शन है वो ये है कि संसद के जो दोनों सदन है, लोकसभा और राज्यसभा, वहां पर जो विधेयक बनकर आता है कि किसी चीज पर कानून बनाने को कहा गया, अगर राष्ट्रपति जी को लगे ना कि इस पर कानून बनाने की जरूरत नहीं है, तो राष्ट्रपति कहेंगे कि दोबारा पढ़ो और इसको दोबारा से भेजो। तो राष्ट्रपति जी के पास ये शक्ति होती है कि संसद के दोनों सदन, लोकसभा उसी के साथ साथ जो आपका राज्यसभा होता है, ये जो कानून बना रहे होते हैं, अगर राज्य राष्ट्रपति को लगे कि जो कानून बना है, बनकर पास हुआ है, ये सही नहीं है, तो उसे पुनर्विचार के दोबारा सोचो और दोबारा बनाओ, इसकी चीजें कर सकते हैं। मैं राष्ट्रपति नहीं बनूंगा, कोई बात नहीं, आप नहीं बनिए, हम आपको नहीं बनाएंगे। अगला सवाल देख लेते हैं। नेक्स्ट सवाल है, न्यायपालिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा बयान गलत है? आपको बताना है कि न्यायपालिका के बारे में इनमें से कौन सी चीज है जो गलत है, आपको बता देनी है। चार ऑप्शंस हैं एबीसीडी, चार ऑप्शंस को आप लोग चूज कर लीजिए और जल्दी से उसको आप लोग सेलेक्ट कर लीजिए। 5 पीएम पर साइंस, मैथ, पी पीएम पर मंडे, वेडनेसडे, सैटरडे, ठीक है जी, 8 पीएम पर, बिल्कुल सही। अच्छा, हमारे देश की जो न्यायपालिका है, जिसे हम लोग हमारे देश का कोर्ट भी कहते हैं या फिर जिसे हम लोग अपने देश की कचहरी भी कहते हैं, इनमें से कौन सा बयान गलत है? गलत यह है कि देश के अंदर अगर कोई भी कानून बनेगा, हमारे देश की लोकसभा राज्यसभा से अगर कोई कानून बनता है, क्या उसे हर बार को हमारे देश के सर्वोच्च न्यायालय या फिर कोर्ट से पूछना पड़ता है कि भाई ये कानून बनाए कि नहीं बनाए, उनसे मंजूरी लेनी पड़ती है? नहीं, ये बात बिल्कुल गलत है। हमारे देश का जो न्यायपालिका है वो स्वतंत्र है, बिल्कुल सही बात है। अगर आपका कोई अधिकार छीन ले तो आप कोर्ट जा सकते हैं, बिल्कुल सच बात है। हमारा संविधान की रक्षा करता है हमारा न्यायपालिका, लेकिन जब देश में कानून बन रहा होता है तो कानून बनते हुए कानून को हर बार क्या नेता लोगों को हर बार सर्वोच्च न्यायालय से पूछने की जरूरत थोड़ी है। ये दो गलत बात है, ऑप्शन ए आपका गलत होगा बच्चों। सर हम आपके पुराने चावल हैं, ठीक है जी, चलिए। और हमारे नए चावल और पुराने चावल दोनों चावल मिक्स हो चुके हैं, इसका मतलब खिचड़ी बहुत अच्छी बनने वाली है, है ना। अब हम लोग आप सभी को क्विज के क्वेश्चन से लेके चलेंगे आगे और यहाँ पर आपके सामने कुछ होमवर्क के क्वेश्चंस रख देंगे। सर ये क्वेश्चंस हम जरूर करेंगे, क्यों सर? क्योंकि ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम के संदर्भ में बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है और आपके पेपर में यहाँ से सवाल पूछे गए हैं, तो आप लोगों को इन सवालों को जरूर कर लेना है, बहुत ही वैल्यूएबल ये आपके क्वेश्चंस होने वाले हैं। सर हम इनको जरूर कर लेंगे, हम आपको टाइम दे रहे हैं, आप लोग इनको जरूर कर लीजिएगा, आप करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा, है ना। चलिए अब आगे की बातचीत की अपनी अगली क्लास में हम लोग क्या देखेंगे। अपनी अगली क्लास में हम लोग इस चैप्टर को क्या करेंगे, we will deep dive into this chapter. हम इसके अंदर गहराई से जाएंगे। हम भारत के संसद को समझने वाले हैं। भारत का संसद तीन चीजों से मिलकर बना है, देश का राष्ट्रपति, उसी के साथ साथ प्रधानमंत्री, सर ओ सॉरी लोकसभा और राज्यसभा, इसको समझेंगे। और आपके ये संसद के कार्य क्या हैं, संसद किस तरीके से कार्य करता है, इसको समझने की कोशिश करेंगे। तो ये तो हमारी क्लास पूरे पूरे तौर पर समापन की ओर आपको जाते हुए दिख रही है। सर आप रोज पढ़ा दीजिएगा, जी हाँ, पूरे पूरे तौर पर आपको रोज पढ़ा देंगे, ठीक है। कोई कंफ्यूजन है? नहीं सर, कोई भी कंफ्यूजन नहीं है, बहुत अच्छे तरीके से चीजें हो रही हैं। अच्छा, एक चीज आप सभी के साथ डिस्कस कर लेते हैं, वो क्या है, आप सभी के साथ चीज ये डिस्कस कर लेते हैं कि Doubtnut परिवार या फिर आप कह सकते हैं कि हमारे ही द्वारा एक चैनल है जो आप सभी के यूट्यूब पर मौजूद है, जो हमारे पुराने चावल हैं उनको तो पता ही होगा, जिस चैनल का नाम है ट्रेंडिंग है भाई। सर ये कहाँ मिलेगा? यूट्यूब पर ही मिलेगा मेरे भाई। ट्रेंडिंग है भाई कर कर एक यूट्यूब चैनल है, आप उस पर चले जाएंगे और आपको क्या मिल जाएगा, आपको वहां पर इंटरेस्टिंग वीडियोस, फैसिनेटिंग टॉपिक्स, बहुत शॉर्ट टाइम के अंदर हम लोग क्या करेंगे आप सभी के साथ, वो उसमें आप कवर होते देख सकते हैं। जो बहुत बड़े बड़े टॉपिक्स होते हैं उसको एक मिनट के अंदर हम लोग कवर करेंगे। तो अगर आप लोगों ने उस चैनल को नहीं देखा या फिर सब्सक्राइब नहीं किया तो आप उस चैनल को देख सकते हैं, ट्रेंडिंग है भाई, उस पर हम ही आपका आ, उस पर डिस्कशन करते हैं। स्टडी ग्रुप क्या है? स्टडी ग्रुप यानी कि पढ़ाई का ग्रुप। सर आपके चैनल का नाम है? जी हाँ, इस चैनल का नाम है बेटा ट्रेंडिंग है भाई। इस पर आप जाएंगे तो आपको हम देख जाएंगे और उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हिंदी में बहुत अच्छे तरीके से चीजों को एक्सप्लेन किया जाता है। क्लियर है? हाँ सर। सर एलियंस पर भी बता दीजिएगा। अलग अलग बहुत ही प्यारे प्यारे टॉपिक्स, बहुत फैसिनेटिंग टॉपिक्स पर हम लोग उस पर डिस्कशन आप सभी के साथ करते ही हैं। क्लियर है? कोई कंफ्यूजन नहीं है आप सभी के साथ? कोई डाउट है? चलिए अब हमारे पास दो चार मिनट है, आप लोग पूछ लीजिए कोई सवाल अगर आप पूछना चाहें, अन्यथा हम लोग अपनी क्लास को समापन की ओर लेकर जा रहे हैं। स्क्रीनशॉट नहीं ले सकते? नहीं बेटा, स्क्रीनशॉट नहीं मिल ले पाएंगे आप, ऐप से नहीं ले पाएंगे। हाँ बेटा, ये हमारा ही चैनल है, आप एक तरीके से कह सकते हैं। सर मैं कब का सब्सक्राइब कर दिया आपका चैप्टर सर। चैप्टर? अच्छा ये चैनल कह रहा था, ठीक ठीक ठीक, मिल गया सर, हम सब्सक्राइब कर दिया, अच्छी बात है। पुष्पा सिंह जी बहुत बहुत स्वागत। सर सचिवालय क्या है? सचिवालय एक ऐसा स्थान होता है जहां पर आपके मुख्यमंत्री जी बैठते हैं और काम को करते हैं। ठीक है, कोई कंफ्यूजन? सर प्लीज रोज आ जाइएगा, आपको टाइमिंग बता दी गई है। सर आप बोले कि एक बार बच्चे का सवाल है, इस बच्चे का सवाल दिखाओ यार। हाँ भाई साहब सवाल दिखाओ। हाँ आप बोले कि न्यायपालिका कानून और वादा ले रक्षा करती है। जी हाँ, अगर आपके साथ कोई अन्याय हो जाए, कोई आपके साथ कोई आपकी स्वतंत्रता का हनन कर ले, आपको कैद करके रख ले, किडनैप कर ले, तो आप भारत के कोर्ट में जाइए, भारत की कोर्ट आपको अन्याय जो हुआ है आपका न्याय दिलाएगी। ठीक है सर, मैं स्टडी नहीं कर पा रहा हूं, पहले आठ घंटे करता था बट अब नहीं कर पा रहा हूं, कोर्स कंप्लीट हो गया है पर मैं अभी नहीं कर पा रहा। अधिकतर से अधिकतर इंसान जो है वो लगभग छह से सात घंटे ही पढ़ सकता है। तो अगर आप आठ घंटे पढ़ रहे हैं, आपसे अनुरोध हो कि थोड़ा कम करें, चीज़ों को लाइट लें और हमेशा अपने माता पिता का चेहरा याद रखें कि अगर आपको चाहिए ना मोटिवेशन, सर मोटिवेशन नहीं आ रही है, सर पढ़ने का दिल नहीं चाह रहा है, सिंपल तरीका है भाई, एक चीज़ है जिस जो आपको हमेशा मोटिवेट रखेगी वो ये है कि अपनी मम्मी के जलते हुए हाथों को सोच लेना कि जब वो खाना बना रही होंगी ना तो कैसे कैसे उनके गरम गरम हाथ कैसे हो रहे होंगे, आग पर जा रहे होंगे और कितनी गर्मी के अंदर वो खड़े होकर आपके लिए खाना बना रही होंगी कि मेरा राजा बेटा या फिर मेरी राजी रानी बेटी पढ़ रही होगी। और अपने पिताजी को याद कर लेना कि आपके पिताजी कैसे गर्मी के अंदर बाहर जा रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, किस लिए? कि जी मेरा बेटा पढ़ेगा और मेरा बेटा नाम रोशन करेगा। तो जिनके अंदर मोटिवेशन नहीं आती है पढ़ाई की, जिनको लगता है कि सर दिल नहीं चाहता, जब आप उस चीज़ को विजुअलाइज करना शुरू कर देंगे फिर ऑटोमेटिकली आप पढ़ने लगेंगे, पढ़ने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, क्योंकि भाई पढ़ोगे लिखोगे तो आपको पता है कि आपका जीवन अच्छा बनेगा और आपको आपके अधिकारों के बारे में पता चलेगा। सर मंत्रिपरिषद का में क्या सभी राज्यों के मंत्री होते हैं? मंत्रिपरिषद की बात की जाए तो हर राज्य के अंदर भी मंत्रिपरिषद होता है और ऐसे ही केंद्र सरकार का भी मंत्रिपरिषद होता है। ठीक है, होमवर्क दिखा दो सर प्लीज। अच्छा होमवर्क दिखा दे, मेरे लाल पीले नीला होमवर्क ही तो है, होमवर्क ही तो है ये। सर रियल नेम है मेरा सोनिया। ओहो, thank you so much Sonia ji, thank you so much for coming into our class, it's pleasure that you have joined our class. ठीक है, तो यूट्यूब चैनल का नाम आपको बता दिया गया है, ट्रेंडिंग है भाई, आप लोग इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बहुत ही फैसिनेटिंग टॉपिक्स हम लोग इस पर डिस्कस करेंगे। अपने साथियों को बता दीजिएगा जो लोग क्लास एट से क्लास नाइन्थ में आ रहे हैं कि भैया एक बहुत ही बेहतरीन सी क्लास Doubtnut पर चल रही है। हाँ सर, आ, चलो बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। कोई चीज अगर आप लोग पूछना चाहें तो पूछ सकते हैं, अन्यथा हम लोग अपनी क्लास को समापन की ओर लेकर जा रहे हैं। क्या भारत में राज्य, क्या भारत के राज्य भारत से अलग हो सकते हैं? कदापि नहीं हो सकते। कैसे हो सकते हैं? भारत में केंद्र सरकार के पास ज्यादा शक्तियां हैं, भारत के राज्य तो भारत के भाग हैं, वो कभी अलग हो ही नहीं सकते। कैसी बात कर रहे हैं आप, है ना? नहीं हो सकते बेटा। अगर आप यूट्यूब पर चेक करेंगे ट्रेंडिंग है भाई तो आपको बेटा वो दिख जाएगा। ठीक है सर, रोज आना प्लीज। ठीक है जी, पूरी कोशिश करेंगे, आपको भी पूरी डेडिकेशन के साथ आना है। चलो, जो होमवर्क दिया जा रहा है इसको जरूर कर लीजिएगा, पढ़ाई को करते रहिएगा, आपका टाइम बहुत ही ज्यादा कीमती है। जो हमारे नाइन्थ वाले बच्चे हैं, आपके तो एग्जाम फटाक से आने वाले हैं, तो तैयारी करते रहिएगा। और सर मैं क्लास नाइन्थ में हूँ, क्लास टेंथ में जाने वाली हूँ, अच्छे तरीके से नाइन्थ के एग्जाम को कीजिएगा। आप सभी लोगों से मुलाकात होगी एक और दिन के बाद, यानी कि कल नहीं परसों होगी। आप सभी बच्चे अपना ध्यान रखें। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।